Hello everyone, you are welcome to best notes tutorials. आप लोगों का स्वागत है बेस्ट नोट्स ट्यूटोरियल पर। माँ सरस्वती आप लोगों को सफल करे आपके इन एग्जाम्स में। तो चलिए आज का, आज का जो टॉपिक है उसे शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है mulk raj anand. Mulk raj anand 1905 to 2004 and he was born on 12 December 1905। जो mulk raj anand है उनका जो जन्म हुआ था वो 1905 में हुआ था। He was an Indian writer in English, notable for his depiction of the lives of poorer caste and traditional Indian society. तो जो mulk raj anand है वो इस चीज़ के लिए जाने जाते हैं कि उन्होंने जो पुअर लोग हैं, पुअर कास्ट हैं, उनको बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया, उन्होंने बहुत अच्छे से दिखाया और जो ट्रेडिशनल इंडियन सोसाइटी है उस पर बहुत अच्छे से लिखा। One of the pioneer of Indo Anglian fiction, और जो mulk raj anand है वो इंडो एंग्लियन फिक्शन अगर हम कहें कि उनके, उसके पायनियर भी हैं। जब हम कहते हैं कि कोई पायनियर है, इसका मतलब है कि, आ, उन्होंने बहुत, उन्होंने शुरुआती दौर पर लिखा। मीन्स यही वो लोग थे जिनकी वजह से इंडो एंग्लियन फिक्शन हुआ। इंडो एंग्लियन फिक्शन क्या होता है कि जो इंडिया में बॉर्न है लेकिन इंग्लिश में लिखते हैं। अवार्ड्स की बात करें तो साहित्य अकादमी अवार्ड, इससे एक क्वेश्चन ज़रूर बनता है। ओके, तो आप लोग इसे ज़रूर याद कर लीजिए। ये लिस्ट आप लोगों को ये, अ, जो मैंने नोट्स, अ, प्रोवाइड किए हैं, शॉर्ट नोट्स, उसमें भी आपको साहित्य अकादमी और, अ, जो आपके नोबेल प्राइजेस हैं वो आपको मिलते हैं। तो चलिए श-, आगे बढ़ते हैं। 1971 में उनको ये अवार्ड मिला था, साहित्य अकादमी, Padma Bhushan, uh, 1967 international peace prize, 1953, and he died on, uh, two thousand, died on, uh, 28 September 2004। Important works हम इनके बारे में अभी वन बाय वन भी बात करेंगे। So, uh, first one is Untouchable. Uh, आप लोगों को पब्लिकेशन डेट और जो मेन उनके कैरेक्टर्स है सभी, uh, लिखने हैं और याद भी करने हैं। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जो TGT और PGT बेस्ड एग्जाम होता है, ओके, या हम कहें यहाँ पे लेक्चरर और LT की बात करें तो ये जो बेस्ड होते हैं ये होते हैं आपके फैक्ट्स बेस्ड। तो जितने ज़्यादा फैक्ट आप याद कर सकते हैं उन फैक्ट्स को याद कीजिए। Uh, the more facts you will learn the more you will achieve. Now next one is Coolie. Coolie got published in 1936। जो कुली है वो 1936 में पब्लिश हुआ था। The two leaves and a bird 1937, ये आपका 1937 में पब्लिश हुआ था। The village 1939 and then big heart, uh, 45।
अच्छा, बहुत सारे लोगों का ये भी एक क्वेश्चन है कि कैसे याद करें, इतने सारे राइटर हैं उनके वर्क्स कैसे याद करें। तो अगर आपके पास 42 राइटर्स हैं ना, तो आपको क्या करना है, 42 पिक्चर्स बना देनी है। अब पिक्चर कैसे बनानी है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। वैसे मैं क-, काम कर रहा हूँ इस पर, आपको एक वीडियो ज़रूर दूंगा 42 राइटर्स पे सारे पे, लेकिन पिक्चर कैसे बनानी है अगर आप लोग खुद से करना चाहते हैं तो बेटर है, क्योंकि खुद से करेंगे तो ज़्यादा, अ, आपको याद रहेगा। लेकिन मैं खुद भी इस पर काम कर रहा हूँ, 42 राइटर्स आपको मिल जाएंगे कुछ दिन में। तो आपको करना क्या है कि जैसे आपको यहाँ पर आपके पास इतने हैं तो आपको एक, अ, छोटी सी स्टोरी दिमाग में फॉर्म करनी है। जैसे मैं अभी एक फॉर्म अभी इंस्टेंटली करता हूँ, ठीक है। ये एक क्या है, कुली है, ओके, और इस कुली के हाथ में टू बर्ड्स हैं। बर्ड्स का मतलब होता है, अ, कलियाँ, सॉरी टू लीव्स हैं, पत्तियाँ हैं, ठीक है। और ये जो कुली है, अ, इसके एक हाथ में क्या है, बर्ड्स है। बर्ड्स का मतलब होता है, आ, ये, आ, एक कली, ऑलराइट। तो ये है आपका क्या, एक कुली, और, आ, कुली का, कुली के एक हाथ में क्या है, two leaves and one bird. तो कुली के साथ में आपको एक वर्क याद हो जाएगा, ये तो हमारा याद हो गया, टू लीव्स एंड बर्ड भी याद हो गया, ओके। और वो जा रहा है कहाँ, एक विलेज में जा रहा है, वो विलेज की तरफ जा रहा है। लेकिन जब वो विलेज में पहुंचता है तो सारे लोग उसे अनटचेबल मानते हैं, ठीक है, क्योंकि वो कुली है तो उसको अनटचेबल मानते हैं। आ, तो वहाँ पे जैसे अनटचेबल भी हो गया आपका, विलेज में जा रहा है वहाँ पे हो गया, और उसका जो हार्ट है वो बहुत बड़ा है, यहाँ पे एक हार्ट बना दीजिए बीच में। तो इसके साथ आपके सारे वर्क्स यहाँ पर हो चुके हैं। जो पहला है वो क्या है आपका, देखिए टू लीव्स हो गए, ये कुली हो गया आपका, ये उसका हार्ट हो गया, विलेज जा रहा है वो, और ये एक बर्ड हो गई। और खुद एक क्या है, गांव में जैसे ही पहुंचता है तो लोग कहते हैं उसको अनटचेबल है, क्योंकि वो मीन्स उसे टच नहीं करना चाहते। तो इस तरह से क्या है, ये एक पूरी जो पिक्चर है आपकी वो आप आपके माइंड में छप जाएगी और एक साथ ही आपको सारे वर्क्स याद हो जाएंगे। होपफुली आपको ये हेल्प होगी और इसे ज़रूर कीजिए। चलिए अब वन बाय वन सारे वर्क्स को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अनटचेबल की, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है। This is a novel, ये आपकी क्या है, एक नॉवल है। ये आपकी एक प्रोटेस्ट नॉवल है। प्रोटेस्ट नॉवल का मतलब होता है कि जिसमें किसी चीज़ का विरोध होता है, ये दिखाया जाता है। आनंद फर्स्ट वर्क, ये पहला वर्क भी है, तो आपको ये भी याद रखना है, ये डिटेल ज़रूर याद रखिए, कौन सा फर्स्ट है, कौन सा सेकंड है, आ, कौन सा लास्ट है। सेकंड तो नहीं, लेकिन लास्ट आपको वर्क याद रखना है। Next, Untouchable is a story of Mulk Raj Anand published in 1935, जो कि हमने देखा था कि ये जो है नॉवल वो 1935 में पब्लिश हुई थी।
The novel establishes Anand as one of the leading English authors. और जो ये नॉवल थी इसी के चलते जो आनंद हैं, mulk raj anand हैं, वो एक लीडिंग इंग्लिश ऑथर बन गए थे। The book was inspired by his aunt's experience when she had a meal with a Muslim man, Muslim woman and was treated as an outcast by her family. ये जो है उसकी आंट का एक एक्सपीरियंस था जब उन्होंने एक मुस्लिम वुमेन को के साथ में खाना खाया था और फिर उसके बाद उनको आउटकास्ट मान गया, माना गया था। The plot of this his book Anand's first revolves around the argument of the eradicating the caste system, कि कास्ट सिस्टम को कैसे हटाया जाए, उसको कैसे इरेडिकेट किया जाए, वो ये माना जाता है कि उसको, उसको जो स्टोरी है वो इसके ही चारों तरफ घूमती है। The depicts a it depicts a day in the life of Baka a young sweeper. मैंने पिछले ही वर्क में आप लोगों को बताया था कि जो एक दिन की स्टोरी होती है किसी वर्क में, ऑलराइट, इससे पहले मैंने जो वीडियो अपलोड किया है वो किया है Virginia Woolf का। Virginia Woolf में मैंने आपको बताया था, तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, देखते हैं कि आप लोग कितना पढ़ रहे हैं, डीपली बना पढ़ भी रहे हैं या नहीं पढ़ रहे हैं। आ, इतनी लंबी जो वीडियोस होती हैं उनको डिस्क्राइब करने में काफ़ी टाइम लग जाता है और सारी चीज़ों को कलेक्ट करने में ही दो से तीन घंटे लगते हैं। तो देखते हैं कि आप लोग जितनी मेहनत इन इस वीडियो पे हो रही है उतनी आप कर रहे हैं कि नहीं। तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि वन डे जो स्टोरी होती है किसी आ, किसी भी पोइम में हो सकती है, किसी भी आ, हम कह सकते हैं किसी नॉवल में हो सकती है, किसी स्टोरी में हो सकती है, तो उसे क्या बोलते हैं, तो लिखिए। तो एक ही बखा जो है वो बहुत, ये जो कैरेक्टर है बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, तो इसको आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। तो अनटचेबल का जो आप कहें प्रोटैगनिस्ट है, जो लीड रोल है वो है बका का, वो एक स्वीपर है who is untouchable due to his work of cleaning latrines. तो वो क्या करता है, टॉयलेट्स को क्लीन करता है, इसलिए उसको अनटचेबल माना जाता है, जो कि हम कह सकते हैं कि that's not good, but that was a system. So untouchable, the lowest group of the outcast level in the Hindu caste system. Untouchable उनको माना जाता है जो सबसे लोवेस्ट कास्ट में, आउटकास्ट में होते हैं हिंदू कास्ट सिस्टम में। They are below other outcast because they clean and refuse of others and refuse, they clean the refuse of others and are considered polluted. और जो अनटचेबल होते हैं वो कौन माने जाते हैं, जो आउटकास्ट होते हैं। All untouchable are outcast but not all outcast are untouchable. यहाँ पर एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो अनटचेबल हैं वो सारे आउटकास्ट माने जाते हैं, बट जो सारे आउटकास्ट हैं उनको अनटचेबल नहीं माना जाता है।
कैरेक्टर्स के बारे में देखते हैं तो जो कैरेक्टर है वो है आपका बखा और वो उसके फादर का नाम है लखा। An 18-year-old Indian youth, Bakha is a sweeper and protagonist of the Untouchable work. तो जो बखा है वो इसका प्रोटैगनिस्ट है जैसा हमने देखा, और स्वीपर है, याद रखिए। Strong and able body, he is fascinated by the life and ways of Indian English colonizers. और जो उसकी जो बॉडी है वो काफ़ी अच्छी है, स्ट्रॉन्ग है और वो फैसिनेटेड है जो कॉलोनाइजर्स वहाँ पर हैं। तो जो कॉलोनाइजर्स थे वो कौन थे? ब्रिटिशर्स थे, अंग्रेज़ थे। उनको देखकर वो क्या होता है, फैसिनेटेड फील करता है। His position as an untouchable is has resulted in high level of self depression, self depression and depression, deprecation and depression sorry. तो जो उसकी पोजीशन है अनटचेबल होने की, उसकी वजह से उसका जो सेल्फ डेप्रिकेशन होता है, मीन्स खुद का, खुद में जो गिरावट आती है वो है, और डिप्रेशन, और बहुत ही डिप्रेस्ड वो रहता है, स्ट्रेस्ड वो रहता है। Bakha can be judgmental and at times helps perpetuate the very system that keep him oppressed. और जो बका है वो जजमेंटल भी बनता है और वो उस सिस्टम के पीछे जो कास्ट सिस्टम है उसको जिसने उसे अप्रेस करके रखा है उसे परपेचुएट करने के लिए भी कोशिश करता है। पैराडॉक्सिकली इसके उल्टा, पैराडॉक्स मीन्स होता है उल्टा, all right, opposite. He still questions the status quo and challenges a caste system that is supposedly set in stone. और वो कास्ट सिस्टम को भी चैलेंज करता है। एक दूसरा जो कैरेक्टर है वो है Chhota, the son of leather worker. Chhota is one of Bakha's best friend, और बखा का वो बेस्ट फ्रेंड है। कौन? Chhota. Though they are of outcaste, Chhota is higher than Bakha in the caste system hierarchy. यहाँ पर बड़ी अजीब सी बात है कि दोनों के दोनों छोटे कास्ट, छोटी कास्ट में हैं अकॉर्डिंग टू वर्क, ओके। लेकिन यहाँ पर क्या है कि जो छोटा है वो भी बका से थोड़ा सा हायर कास्ट का है। Like Bakha he is also obsessed with English, और जैसा कि बका है वो भी इंग्लिश की तरह क्या है, इंग्लिश जो पीपल हैं लोगों की तरफ। यहाँ पे ग्रामर का एक बहुत अच्छा लेसन है, द का, द आप देख सकते हैं यूज़, कि जब भी हम क्या करेंगे, अगर हम सिंपली इंग्लिश लिखेंगे तो वो लैंग्वेज की बात हो रही होती है, जब हम द लगा देते हैं तो वो वहाँ के द पीपल बन जाते हैं। सो द इंग्लिश मीन्स अंग्रेज लोग, एंड सिंपली इंग्लिश मीन्स आपका लैंग्वेज, ओके। तो हमेशा याद रखिए, द इंडियन मीन्स भारतीय लोग and Indian means language. So आपको ये भी ग्रामर का एक अच्छा लेसन मिल गया। Ramcharan, Ramcharan is the washer's son, and जो रामचरण है वो वॉशर का बेटा है, मीन्स uh, धोबी का बेटा हम कह सकते हैं। And Bakha's other friend, best friend, और जो बका है उसके दो फ्रेंड हो गए हैं, Ramcharan and Chhota. He is also higher in hierarchy than Bakha because his family only washes other people's cloth and act deemed cleaner than clearing refuse. तो वो भी क्या है, थोड़ी सी ऊपर हम कह सकते हैं जैसे बोलते हैं कास्ट या जाति बोलते हैं। लखा जम जिमा जिमादार, ओके, जिमादार ऑफ the sweepers, okay, जो लीडर होता है, alright. Bakha's father a lazy abusive man that takes advantage of his children. और जो बखा का फादर है लखा, वो एक तो जिम्मेदार है और वो बहुत ही अब्यूसिव आदमी है, गालियाँ देता है। He resents Bakha's obsession with the English and urges Bakha to be satisfied with their family's lot in as untouchable and sweepers. और वो बखा का जो ऑब्सेशन है ब्रिटिशर्स की तरह बनना, उनकी तरह दिखना, उनकी तरह रहना, उससे वो काफ़ी गुस्सा रहता है और उस बखा को बोलता है, अर्ज करता है, रिक्वेस्ट करता है, कहता है कि तुम्हें सेटिस्फाई रहना चाहिए अपनी लाइफ के साथ में। अब एक और है, उनका नाम है रखा, ओके, लखा बखा रखा। सो बखा's यंगर ब्रदर, वो यंगर ब्रदर है, somewhat of the foil of Bakha's character. He is described as a true child of the outcast colony, और उसे a true child of outcast colony कहा गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि a true child of the outcast colony ये आ, किसे कहा गया है वर्क में। आ, Sohni, Bakha's younger younger sister. Sohni कौन है? ये बखा की यंगर सिस्टर है, उसकी छोटी बहन है। Sohni is described as noble and beautiful, उसको वो ब्यूटीफुल है। पेशेंट एंड रेजिलेंट, वो काफ़ी पेशेंट है और मीन्स uh, बहुत धैर्य वाली है, रेजिलेंट है, चीज़ों को बहुत अच्छे से करती है। मीन्स रेजिलेंट है मीन्स हार्ड टाइप इंसान है। She bears the brunt of her family's frustration, और uh, जो फैमिली की फ्रस्ट्रेशन है उसको वो बियर भी करती है, सहती है। Her altercation with the with a member of a high caste is one cause Bakha's existentialist. वो यहाँ पे ध्यान से देखिए कि जो एग्जिस्टेंशियल होता है वो क्या होता है, ठीक है, क्योंकि ये आपका टर्म भी है और टर्म आपको समझ में आ जाना चाहिए। शॉर्ट में आप लोगों को बता देता हूँ कि एक्चुअली जो प्लेटो या शुरुआत में जो जितने भी क्रिटिक थे उन्होंने कहा था, वो उनका मानना था कि इंसान एक इसेंस के साथ पैदा होता है। ओके, इसेंस लाइक आप कहेंगे कि इसेंस क्या होता है? इसेंस मीन्स क्या होता है, एक क्वाइट गुण जो उसके उसका गुण है वो उस उसको लेकर पैदा होता है और फिर उसी गुण को वो अपनी लाइफ में अगर बहुत अच्छे से प्रूफ कर देता है तो माना जाता है कि उसने एक आइडियल लाइफ जी है। जैसे कि हम कहेंगे कि जैसे एक इंसान है वो बहुत, उसका एसेंस क्या था, वो आर्मी में आ गया, ठीक है, तो आर्मी में आ गया तो मीन्स उसका जो एसेंस माना जाएगा वो ब्रेवरी माना जाएगा कि उसके अंदर ब्रेवरी थी, ठीक है, तो वो अपने एसेंस के साथ पैदा हुआ था ब्रेवरी, इसलिए वो आर्मी में गया, ये ध्यान रखिए। लेकिन जो एग्जिस्टेंशियलिस्ट थे उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं है। उन्होंने कहा कि जो इंसान जो पैदा होता है वो पहले पैदा होता है, पहले वो क्या हुआ, उसका जन्म हुआ, उसके बाद उसने अपना एसेंस खुद डिसाइड किया। उनके अकॉर्डिंग क्या था कि जो इंसान आर्मी में गया उसने क्या किया है, आर्मी में पहले से उसका एसेंस नहीं था, ठीक है, उसके अंदर कोई ये एसेंस नहीं था, वो डॉक्टर भी बन सकता, कुछ भी बन सकता था, लेकिन उसने खुद का क्या किया, एग्जिस्टेंस को प्रूव किया आर्मी में जाके कि अब हम उसको आर्मी मैन मानते हैं, ठीक है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। सिंपली, सिंपल तरीके से बताता हूँ, जो आपके इसेंशियलिस्ट होते हैं, ठीक है, इसेंशियलिस्ट वो क्या होते हैं, वो मानते हैं कि आपका पहले इसेंस था, ठीक है, बॉर्न पैदा होने से पहले, और फिर आपने उसी इसेंस को प्रूव किया। लेकिन जो एग्जिस्टेंशियलिस्ट होते हैं ये, वो बोलते हैं कि पहले आप क्या होते हैं, जन्म लेते हैं और उसके बाद अपना जो एग्जिस्टेंस है, हिंदी में बोले तो उसको बोलते हैं हम अस्तित्व, अपने अस्तित्व को फिर आप बाद में बताते हैं, ठीक है, अस्तित्व, अपने अस्तित्व को बाद में प्रूव करते हैं। ये आपका है एग्जिस्टेंशियलिस्ट। चलिए आगे स्टोरी को देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, तो जो बखास एग्जिस्टेंशियलिस्ट वो है, ओके, बखा का जो आ, उसे अपना एग्जिस्टेंस वहाँ पे प्रूव करना है, वो वहाँ नहीं रहना चाहता उस कास्ट सिस्टम के अंदर। और अगला जो है वो कैरेक्टर है आपके हवलदार Charat Singh, one of Bakha's hero. Bakha उसको हीरो मानता है चरत सिंह को। Singh is a famous hockey player. वो क्या है, एक हॉकी प्लेयर है, ये आपको याद रखना है। हॉकी प्लेयर कौन है, लिस्ट बनाते हुए चलिए। His personality is jocular, jocular है मीन्स मजाकिया है। His mood extremely changeable, और उनका जो मूड है बार बार चेंज होता है। At the beginning of the novel he harangues Bakha to clean the latrines, but later on he gives Bakha a brand new hockey stick. और पहले तो वो टॉयलेट साफ करने के लिए बोलता है, लेकिन बाद में उनको एक हॉकी स्टिक भी देता है। His willingness to share his afternoon tea with Bakha illustrate his lack of belief in untouchability. और वो बाद में क्या करता है, आफ्टरनून में बखा को कहता है कि मेरे साथ आपको चाय पीनी है। तो इससे पता चलता है कि क्या है आपका, जो हम कह सकते हैं कि वो नहीं मानता, अनटचेबिलिटी को नहीं मानता, जो कि एक सामाजिक बुराई है, उसको वो बिल्कुल नहीं मानता। अली जो है वो है a young man of Bakha's age group, ये भी बखा के एज ग्रुप का है। Ali is the son of regimental bandsman and Muslim, वो एक मुस्लिम है। Bakha ask him questions about Islamic practices and is accused of insulting the religion. और जो बखा है उसको क्वेश्चंस पूछता है कि इस्लामिक जो प्रैक्टिसेस हैं वो कौन-कौन से हैं, और वो जो इन अपनी जो उसका रिलीजन है उसको इंसल्ट करने के लिए भी उसको अक्यूज़ किया जाता है। रामानंद कौन है? Describe the Bakha as peevish old black money lender. ये क्या है आपका रामानंद? एक ब्लैक मनी लेंडर है। Ramanand is one of a higher class than Bakha, ये भी हायर क्लास का है। He interrupts Bakha's morning musing by shouting at him to clean the latrines. और वो जो बखा का जो मॉर्निंग जो म्यूज़ है, एंटरटेनमेंट्स है, उसको ख़त्म करता है। वो कहता है कि उसे सुबह सुबह लेट्रिन साफ करने के लिए कहता है। Gulabo, a washer woman, Gulabo is Ramcharan mother, वो रामचरण की मदर है। She has a superiority complex because she has a high place in the hierarchy of low caste outcast. वो क्या है, उनके अंदर एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, वो खुद को सुपीरियर मानती है। She resents Bakha's friendship with her son and hates Sohni. वो सोहनी को बहुत नफरत करती है और वो अपने जो बच्चे हैं उन्हें बका के साथ में नहीं खेलने देती। Waziro, Waziro is the weaver's wife. जो वाजिरो है आ, वो वीवर बुनी बुनकर जिन्हें बोलते हैं हिंदी में, उनकी वाइफ है। Prevents Gulabo from sitting Sohni, और जो गुलाबो है वो गुलाबो को सोहनी के साथ बैठने के लिए मना करती है। अलग है। नेक्स्ट जो है वो है Pandit Kalinath. He is one of the priest in the charge of the temple Bulas Shah. जो टेम्पल ऑफ बुलास शाह है वहाँ पे वो प्रीस्ट हैं। The town Bakha and his family lives outside of, और जो बखा है उसकी फैमिली है उसी टाउन के बाहर रहती है। नेक्स्ट जो है वो है रामचरण की sister, Ramcharan sister. Bakha's childhood crush, ये बखा की चाइल्डहुड क्रश है। Ramcharan sister is a symbol of the things Bakha's is barred from because of his low status in the caste system. और क्योंकि बखा एक लो कास्ट सिस्टम का है इसलिए उसे बार्ड किया गया है, रोका गया है रामचरण की सिस्टर से मिलने से। ओके, लेकिन वो उसकी क्रश है। हाकिम भगवान दास, हाकिम भगवान दास कौन है? A local doctor. Hakim Bhagwan saved Bakha's life when he was a small child. जो हाकिम भगवान दास है उसने बखा की ज़िंदगी बचाई थी। नेक्स्ट जो है वो है Colonel Hutchinson, the chief of the local Salvation Army. ये सैल्वेशन आर्मी का चीफ है। हचिनसन क्या है? ये क्रिश्चियन मिशनरी है। Task with converting Hindus to Christianity. जो हिंदूज को क्रिश्चियन बनाने में उनका क्या है एक टास्क है, वो बहुत ज़्यादा इस पर काम करते हैं। The face of the Christian religion in a novel he symbolises one facet of England's colonisation in of India. जो कर्नल हचिनसन है उनका एक फेस जो कॉलोनाइजेशन का है उसको भी दिखाने की कोशिश की जाती है, जहाँ पे कन्वर्जन करवाया जाता है लोगों का। मैरी हचिनसन कौन है? Mary is colonel's irreligious wife. जो मैरी हचिनसन है वो इरिलीजियस है, वो रिलीजन में बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देती। Miserable about their life in India, She constantly demean and uh, disparages her husband's work amongst English Indian people who she refers as uh, blackies. और जो ये है वो आपकी क्या है, इंडियंस को ब्लैकीज कहती है और यहाँ रहना वो पसंद नहीं करती है इंडिया में। Mahatma Gandhi, everybody knows, one of the several real life character alluded to feature to in Untouchability. Mahatma Gandhi जो हैं वो रियल लाइफ कैरेक्टर हैं इस वर्क में। Was one of the leaders of Indian independence movement, we everybody knows about him. Uh, so in the novel his purpose is to offer a religious, moral and political denunciation of untouchability. वो अनटचेबिलिटी के खिलाफ लड़ रहे हैं। Kasturba Gandhi, the wife of Mahatma Gandhi, like her husband Kasturba, Kasturbai was heavily involved with India's independence movement. In the novel, she accompanies Gandhi during his visit Bakha's town. और जो कस्तूरबा गांधी है वो भी गांधी के साथ में बखा के टाउन में आती है। दूसरा है Miraben Slade, another real life person that makes an appearance in novel. यहाँ पे ये पूछा जा सकता है कि कौन-कौन इसमें रियल लाइफ कैरेक्टर्स हैं। Miraben was the daughter of British admiral. जो मीराबेन है वो ब्रिटिश एडमिरल की बेटी है। She left Britain to work at Gandhi's side uh, for India's independence in 1925. उन्होंने She left Britain to work at Gandhiji's side for in India's independence in uh, 1925 और 1925 में इंडिया आ गई थी। In the novel, she also accompanies Gandhi during his visit to Bakha's town. Iqbal Nath Sarasar, a young poet who defends Gandhi despite his misgivings about the revolutionaries' political and economic views. जो एक यंग पोइट है Iqbal Nath Sarasar. Sarasar offers a Marxist interpretation of the plight of the untouchable and suggests a Marxist solution. और जो इकबाल है वो क्या करता है, Marxist interpretation of plight of untouchability को uh, एक तरह से एक्सप्लेन करते हैं मार्क्सिस्ट व्यू से। आर एन बशीर कौन है? An Indian lawyer that studied at the Oxford. Bashir is highly critical of Gandhi and Marxist solution suggested by Sarasar. R N Bashir दोनों से एग्री नहीं करता है। Now let's talk about Coolie. Coolie work के बारे में बात करते हैं। This got published in 1936. ये 1936 में पब्लिश हुई थी। The book is highly critical of British rule in India and India's caste system. ये भी इंडिया के कास्ट सिस्टम और ब्रिटिश रूल के बारे में है, जैसा हमने देखा पिछले अनटचेबल वर्क भी सेम था। The plot revolves around a 14 year old boy Munnu. यहाँ पे जो कैरेक्टर है वो आपका है Munnu, and his plight due to poverty and exploitation aided by the social and political structures in the place. तो जो मुन्नू है वो 14 साल का है और साथ ही साथ उसे सोशल और पॉलिटिकल स्ट्रक्चर ने क्या किया है, बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया है।
इसमें जो आपके कैरेक्टर हैं वो है आपका मुन्नू प्रोटैगनिस्ट एंड दयाराम मुन्नू के अंकल हैं। बाबू नाथूराम जो हैं sub accountant of the Imperial Bank and BBG's wife. Seth Prabha Dayal owner of pickle factory. Ganpat Prabha partner cruel nature, और जो गणपत है वो काफ़ी क्रूअल नेचर का है। Tulsi Munnu friend one of the employ in the pickle factory, और जो तुलसी है वो मुन्नू की फ्रेंड है और वो भी एक एम्प्लॉय है किसमें, पिकल फैक्ट्री में। Harihar employ in white cotton mills, Lakshmi's wife, और लक्ष्मी वाइफ है। और जिम थॉम, जो जिम थॉमस है या चिमटा साहिब, जिम थॉमस को चिमटा साहिब भी बोला जाता है। Supervisor at Sir George White cotton mills. Ratan जो है वो मुन्नू का फ्रेंड है, member of Indian National Trade Union. Mrs Mainwaring Anglo Indian, वो क्या है, एक एंग्लो इंडियन है। Coolie is a term for an unskilled labourer, though it can also be used at pejorative. अब यहाँ पर क्या है कि जो कुली है वो हम क्या कहते हैं, एक अनस्किल्ड लेबर होते हैं और साथ ही इसको पेजोरेटिव भी बोला जाता है। पेजोरेटिव मीन्स होता है डेरोगेटरी रिमार्क करना किसी पे, जैसे हम किसी को बोल देते हैं कि अरे तू तो कुली है, राइट। इस तरह से कोई पेजोरेटिव जो वर्ड है उसका मतलब होता है डेरोगेटरी रिमार्क। डेरोगेटरी को हम हिंदी में बोल सकते हैं जो घृणा के साथ में बोला जाता है, नफरत के साथ में बोला जाता है, छोटी मोटी बातें। So next is Anand novel tells the story of Munnu. यहाँ पे जो कैरेक्टर, मेन कैरेक्टर है वो है Munnu, a young boy from Kangra hills in Bilaspur. Bilaspur में जो कांगड़ा हिल है वहाँ से वो कैरेक्टर आता है। ही इज़ एन ऑर्फन, वो एक ऑर्फन है। Who lives with his aunt and uncle. However, early in the novel they reveal they can no longer support Munnu and insist that he get a job. और उसे बाद में ये किया जाता है कि uh, उसे जॉब के लिए uh, मजबूर किया जाता है। This is beginning of a journey that he will take Munnu to Bombay and beyond, but it also marks the end of his childhood. और यहाँ पे क्या होता है, उसकी जो जर्नी है वो शुरू होती है, वो मुंबई जाता है, मीन्स बॉम्बे जिसका नाम मुंबई है अभी, और उसका जो एंड ऑफ चाइल्डहुड और इसी के साथ उसका जो बचपन है वो ख़त्म हो जाता है। With his uncle Munnu travels to a nearby town where he finds a job as a servant to bank clerk. एक बैंक क्लर्क की यहाँ सर्वेंट की जॉब वो करता है बाबू नाथूराम। तो बाबू नाथूराम जो है वो बैंक क्लर्क हैं और उनके घर में वो एज अ सर्वेंट काम करना शुरू कर देता है।
Munnu is mistreated by his master's wife. जो मुन्नू है उसकी, मुन्नू को बहुत ही मिसट्रीट किया जाता है, बुरा उसके साथ व्यवहार होता है मास्टर की वाइफ के द्वारा, उसका जो मालिक है उसकी wife. But he admires his master's younger brother Premchand. Premchand को काफ़ी एडमायर करता है। Who is a doctor. वो प्रेमचंद क्या है, एक डॉक्टर है। Babu Nathuram himself is something of caricature, a typical example of middle class Anglophile who has internalized the value of the colonizers and firmly believes in the supremacy of white people. जो बाबू नाथूराम है उसने बिल्कुल जो कॉलोनाइजर्स हैं उनको बिल्कुल अपना लिया है, अंदर से कहते हैं जिनको कि जो अंदर से अंग्रेज हो चुके थे और बाहर से ही वो दिखने के लिए वो क्या थे, इंडियन थे। उन्होंने वाइट पीपल की सुप्रीमेसी को मान लिया था, ये मान लिया था कि जो वाइट पीपल होते हैं वो बहुत सुप्रीम होते हैं। A great fuss is made when the aptly named Mr. English visits the bank where Babu Nath, Nathuram works, but Anand uses his epi- episode to undercut the apparent superiority of the English. और यहाँ पर क्या होता है कि जो ये मिस्टर इंग्लिश आता है इसके थ्रू आनंद क्या करते हैं कि जो सुपीरियॉरिटी है इंग्लिश की उसको ख़त्म करते हैं। यहाँ पर जो प्रेमचंद हैं वो क्या करते हैं, पूछते हैं उसको, जो मिस्टर इंग्लिश है उसको पूछते हैं कि जो इंग्लैंड में बहुत अच्छा फर्दर मेडिकल ट्रेनिंग के लिए जो प्लेस है वो अच्छा प्लेस कौन सा है। तो उसको पता चलता है कि जो मिस्टर इंग्लिश है वो बिल्कुल अनएजुकेटेड है, उसको वो पढ़ा लिखा नहीं है और उसको कुछ नहीं पता। तो इससे उसे पता चलता है कि अच्छा इन ये भी क्या होते हैं, मीन्स इनको भी कई चीज़ों का नॉलेज नहीं होता है। After accidentally injuring Sheila, Babu Nathuram's daughter, Munnu is beaten and decide to run away. जब एक्सीडेंटली जो शीला है उस पर चोट लग जाती है मुन्नू की वजह से, तो मुन्नू को क्या किया जाता है, पीटा जाता है और वो वहाँ से भाग जाता है। He makes it as far as Daulatpur, वो दौलतपुर तक चला जाता है। Where he is taken in by Prabha, वहाँ पर एक uh, कोई है प्रभा जो कि उसे पिकल फैक्ट्री में जॉब पे लगा देती है। Prabha and his wife, actually Prabha एक लड़का है और uh, उसकी जो वाइफ है, and his wife are kind to Munnu although he the work is hard. जो पिकल फैक्ट्री है वो बिल्कुल वहाँ पे जो काम है वो हार्ड है, लेकिन वो दोनों उसे पसंद करते हैं। Throughout the novel Anand points to the way the lower classes are exploited by those above them, with Munnu being the ultimate example of the exploitation. और मुन्नू को जो है एक्सप्लॉयटेशन का एक सिंबल बनाया जाता है। He shows how Prabha must appease his neighbour. यहाँ पे दिखाया जाता है कि जो प्रभा है उसको अपने नेबर्स को अपीज करना है। The public prosecutor sir Todarmal, जो टोडरमल हैं वो प्रोसिक्यूटर, पब्लिक प्रोसिक्यूटर हैं, वकील हैं, with free pickles and jam to prevent him having the factory shut down because the smoke irritates him. यहाँ पर दिखाया जाता है कि जो पिकल की फैक्ट्री है उसका जो मालिक है वो है प्रभा, लेकिन उसको सर, जो प्रोसिक्यूटर है सर टोडरमल, उसको उसे फ्री पिकल्स देने पड़ता है, फ्री अचार देना पड़ता है, इसलिए क्योंकि जिससे कि वो उसकी फैक्ट्री को बंद न कर दे। Ultimately however it is Prabha's own business partner Ganpat. अब जो गणपत है वो उनका अपना एक पार्टनर है वर्क में, जो पिकल फैक्ट्री है उनकी उसमें गणपत उनका पार्टनर है। नेक्स्ट आपका कैरेक्टर याद रखना है, who cheats him and leaves him bankrupt. और जो प्रभा का जो गणपत है वो उसको बहुत ज़्यादा चीट करता है, जिससे कि प्रभा लास्ट में बैंकरप्ट हो जाता है, उसके पास कोई पैसा नहीं बचता है। Suggesting a lack of class consciousness और solidarity. When Prabha loses the factory, Munnu is left to fend for himself once again. जैसे ही प्रभा की कंपनी ख़त्म होती है, मुन्नू को फिर से अपने लिए काम ढूंढना है। He meets an uh, elephant driver who is traveling to Bombay with a circus and decides to join them. वो एक एलिफेंट ड्राइवर को मिलता है जो कि कहाँ जा रहा है, बॉम्बे जा रहा है। ओके, वो सर्कस में काम करता है। Munnu is delighted with Bombay but he soon realizes that even here coolies must sleep on the street. उसे फिर बाद में पता चलता है कि पहले तो वो खुश होता है बॉम्बे जाने के लिए, बट बाद में उसे पता चलता है कि जो कुलीज हैं उन्हें स्ट्रीट्स पर सोना पड़ता है। He finds work at Sir George White's cotton mill. अब वो सर जॉर्ज वाइट की जो कॉटन मिल है उसमें काम उसे मिल जाता है। वेयर ही मीट्स रतन, वहाँ वो रतन से मिलता है। A man he comes to idolize, जिसको आइडलाइज करता है। रतन इज अ रेसलर, वो एक रेसलर हैं, and a member of workers union, a man who has chosen to fight his masters and reject the exploitative condition in which he labours. तो यहाँ पे जो रतन है वो एक रेसलर है, वो अपने मास्टर्स से ही फाइट करता है और जो एक्सप्लॉयटेटिव कंडीशन है जिनमें उनका शोषण किया जाता है उसके अगेंस्ट लड़ता है। The optimistic possibility symbolized by Ratan is short-lived for Munnu. However, as a riot breaks out during a workers' strike and he becomes lost, और वो खुद क्या हो जाता है, खो जाता है। While wandering the street, he run over by Mrs. Uh, Mainwaring cars. और क्या होता है कि वो मेन वॉरिंग की कार के सामने आ जाता है। As compensation, she hires him as a servant and takes him to Shimla. अब उसे मुन्नू को लेकर वो शिमला आ जाती है। वो जैसे वो कार के आगे आता है उसे चोट लगती है तो वो उसे सर्वेंट बना लेती है। Mrs Mainwaring offers insight into another dimension of Indian society. वो एक दूसरा डायमेंशन सोसाइटी का दिखाती है, इंडियन सोसाइटी का। She has English as well as Indian ancestry and longs to be accepted by English society. वो क्या है, वो इंडियन भी है और हम कह सकते हैं वो एक तरह से ब्रिटिशर्स है, बट इंडियन भी साथ साथ में उसके एंसेस्टर्स हैं। As a result she travel to England and married a young English soldier. वो इंग्लैंड जाती है और एक इंग्लिश सोल्जर से शादी कर लेती है। Her desire to recognise as English can also be read as a desire to be recognized as white, with all the privileges that accompany whiteness in the colonial India, privileges that Munnu will never enjoy. यहाँ पे जो ये लेडी है वो इंग्लिश सोल्जर से शादी सिर्फ इसलिए करती है क्योंकि वो भी एक, एक तरह से जो कॉलोनाइजर्स हैं, जो अंग्रेज हैं, उनकी तरह बनना चाहती है। और ये बताया जाता है कि Munnu will never enjoy such things. Munnu इस तरह की जो फ्रीडम है क्योंकि वो इंडियन सोसाइटी को रिप्रेजेंट करता है। Despite the kindness that Mrs Mainwaring shows him, Munnu contracts tuberculosis and dies aged just 15। जो मुन्नू है वो 15 साल में ट्यूबरकुलोसिस हो जाता है उसे और वो मर जाता है। Coolie is devastating account of poverty and exploitation faced not just Munnu but thousands like him. यहाँ पे जो आ, कुली जो वर्क है वो बिल्कुल जो पॉवर्टी है और एक्सप्लॉयटेशन का है, ये एक बहुत अच्छा रिप्रेजेंटेशन बताया जाता है। Anand shows how the racial and class hierarchies imposed by British colonies colonialism have intersected और overlaid the existing caste system to make life impossible for coolies. यहाँ पे दिखाया जाता है कि एक तो जो कास्ट सिस्टम है उसकी वजह से और दूसरा जो कॉलोनाइजर्स थे उनकी वजह से, दोनों की वजह से जो कुलीज थे उनकी लाइफ क्या हो गई थी, इम्पॉसिबल हो चुकी थी। Two Leaves and a Bird about the novel, we can see publish हुआ था आपका 1937 में। This novel deals with the topic of oppression of the poor and is about a peasant who tries to protest protect his daughter from British soldiers. ये एक स्टोरी है किसकी, एक पीजेंट की, एक किसान की, जो कि अपने डॉटर को ब्रिटिश सोल्जर से बचाता है। The story is based in the tea plantation in Assam. Tea plantation के बारे में स्टोरी है। This is a dramatic novel that ends with tragic clash of inter interest and destinies. और ये एक ड्रामेटिक नॉवल है। देखते हैं यहाँ पे जो जो आपके कैरेक्टर्स हैं वो आपका है गंगू, सजनी, लीला एंड बुद्धू। जो गंगू है वो मिडिल एज्ड मैन है, सजनी जो है वो गंगू की वाइफ है और लीला जो है वो गंगू की डॉटर है एंड बुद्धू जो है वो गंगू का सन है।
Gangu is a middle aged peasant living in Hoshiarpur. जो गंगू है वो एक मिडिल एज्ड पीजेंट है जो होशियारपुर में रहता है। उसकी वाइफ है, वाइफ का नाम है जैसा हमने देखा सजनी, डॉटर का नाम है लीला और उसका सन जो है उसका नाम है Buddhu. Because of his outstanding debt, he ends up losing his land and such as readily agrees to travel to Assam to take an plantation job that would pay well and allow Gangu to own his own land. अब यहाँ पे क्या है कि उसने क्या कर दिया है, जो बहुत सारा उसने डेट ले लिया है, कर्ज ले लिया है और उसका जो लैंड है वो उसके हाथ से चला गया है। अब वो आसाम चला जाता है टी स्टेट में काम करने के लिए। अगर टी स्टेट की बात करें तो बहुत ही बहुत ही बुरा हाल हम कह सकते हैं वहाँ पर जो भी काम करते थे उनका होता था। तो ये जो उसका प्लांटेशन जॉब है उसमें जाने के लिए जाता है और वहाँ पर गंगू जो है उसके पास उसका पूरा हम कह सकते हैं ज़मीन उसके पास चली गई है। However upon his arrival Gangu finds that this was all a trick. अब गंगू को बाद में पता चलता है, सॉरी जो गंगू है उसका लैंड जा चुका है। ऑलराइट, तो यहाँ पर क्या है कि गंगू को पता चलता है कि उसका ये एक टोटली ट्रिक थी और ये एक स्लेव लेबर है जो वहाँ पर काम होता था। अगर आप लोगों को पता होगा तो जो टी स्टेट का काम था वो बहुत ही बुरा होता था। वहाँ पे एक स्लेव लेबर, उनको एक दास की तरह रखा जाता था। Their pay is not even enough to buy food and many of the merchants offer loans with interest rates too high then repayment is impossible. और वहाँ पर जो फूड मिलता था, फूड भी खरीदने के लिए वो पैसा इनफ नहीं होता था जो उनको दिहाड़ी के रूप में मिलता था। ओके, और उनको जो दूसरी जो बुरी बात ये थी कि वहाँ पर जो मर्चेंट्स होते थे, जो व्यापारी होते थे, वो उनको लोन्स देते थे हाई इंटरेस्ट रेट पे और रिपेमेंट उसका इम्पॉसिबल हो जाता था। मीन्स जो एक बार वहाँ अंदर घुस गया टी स्टेट में वो वापस नहीं आ पाता था। Gangu and his family are forced to live their lives in squalor and to endure all sort of abuse and degradation. वहाँ अंदर उनको रहना पड़ता था। पूरे जो टी स्टेट की एक तरह से आप कह सकते हैं कि पूरा बाढ़ तरह की बना दिया जाता था, फेंस बना दिया जाता था और अंदर उन्हें टी स्टेट में काम करने के लिए छोड़ दिया जाता था। On top of this Sajni and Leela are subjected to rape and other sexual degradation. और जो सजनी और लीला होती हैं उनका बार बार रेप किया जाता है। The general poor treatment and living condition provoke concern in the plantation. Doctor John de la Harve specially to treat of cholera looms over the plantation. वहाँ पर हर जगह कॉलेरा हो जाता है। He tries to persuade the plantation boss Croft Cook, जो प्लांटेशन का बॉस है उसका नाम है Croft Cook, into improvise improving condition of the workers called coolies, but to no avail. वो क्रॉफ्ट क्रॉफ्ट कुक को कहता भी है वो डॉक्टर जॉन डेला हार्व की जो ये लोग हैं जो यहाँ पे काम कर रहे हैं उनकी कंडीशंस को इम्प्रूव किया जाए। The craft cook believes that coolies are sub human and are not deserving of even the smallest human consideration. वो उनको कहता है कि ये ह्यूमन नहीं है, ये क्या है, सब ह्यूमन है, ओके, और इनको ह्यूमन की तरह ट्रीट नहीं किया जा सकता है। As a result the plantation is struck by cholera and Sajni ends up contracting and then dying of the disease. और यहाँ पर जो गंगू की वाइफ है सजनी, वो कॉलेरा से मर जाती है। Since he is poor to perform, perform the necessary, necessary last rite, Gangu tries to borrow money from Croft Cook. वो जो ब-, गंगू है उसने लास्ट जो, आ, राइट्स होते हैं वो भी वो नहीं परफॉर्म कर पाता अपनी वाइफ के, तो वो क्रॉफ्ट कुक से थोड़ा सा पैसा उधार लेता है। But is turned away because he is believe to be carrying cholera. लेकिन उसको वापस भेज, भेज दिया जाता है ये मान के कि उसके, उसको कॉलेरा है। Things take a turn for the worse when Rigi Hunt, एक जो बिगी, अ, रिगी हंट है वो ब्रिटिश ऑफिसर है, तो और बुरी हालत इससे हो जाती है। टेक्स नोटिस ऑफ लीला, जो वो लीला को क्या करता है, देख लेता है, and chases her with the intent to rape her, और वो, अ, लीला के पीछे जाता है, उसको चेज करता है, उसको रेप करने की कोशिश करता है। Gangu tries to stop him but is instead shot and killed by Hunt. और जैसे ही गंगू उसको रोकने की कोशिश करता है तो हंट उसे जान से मार देता है। The officer is charged with Gangu's murder but a trial comprised predominantly of Englishmen finds him not guilty. उसको चार्ज ऑफ मर्डर तो किया जाता है, लेकिन जब ट्रायल किया जाता है तो उसको छोड़ दिया जाता है क्योंकि वो एक इंग्लिश मैन होता था, ये उनके लॉ के अकॉर्डिंग था। नेक्स्ट जो वर्क है वो है आपका द बिग हार्ट। ये आपकी नॉवल जो पब्लिश हुई थी 1945 में पब्लिश हुई थी। The conflict between hereditary copper smith and the capitalist, ये कैपिटलिस्ट और हेरिडिटरी कॉपर स्मिथ के बीच का, अ, एक कन्फ्लिक्ट है, झगड़ा है। Novel talks about village artisans and Amritsar district, जो विलेज आर्टिशंस के बारे में है, जो कि अमृतसर डिस्ट्रिक्ट की कहानी है। कैरेक्टर लिस्ट की बात करें तो इसमें पहला कैरेक्टर है आपका Ananta, a copper smith who returns from Bombay, ये बॉम्बे से आया है। Janaki, a young widow and a TB patient. Puran Singh Bhagat, ये एक पोइट हैं। And Satyapal, a student leader. Ralia, an ex labourer, ये पुराना एक लेबर है। और सत्यपाल जो हैं वो क्या हैं, एक स्टूडेंट लीडर है। Muralidhar and Gokul Chand Chaudharys who setup the factory, ये फैक्ट्री सेटअप करते हैं। और अगर हम प्लेस की बात करें तो ये है आपकी अमृतसर, कैटकिलर लेन में, एंड, uh, कैसरिन बाजार, आयरन मॉन्गर्स बाजार, ये यहाँ की हम बैक, uh, बैकग्राउंड हम इसे बोल सकते हैं।
स्टोरी समरी की बात करें, the story of the novel takes place in Amritsar tower. जो हमने देखा कि ये कहानी अमृतसर टावर में शुरू होती है, टाउन में शुरू होती है। The man with a big heart Ananta, who has had the experience of party participating in the Gandhian struggle for freedom in Bombay, arrives in Amritsar. वो क्या है, अभी अभी अमृतसर आया है। कौन? Ananta. By this time the situation in Amritsar is already explosive and chaotic. वहाँ पर एक्सप्लोसिव मूवमेंट्स uh, चल रहे हैं। It becomes more intensive and violating that with Ananta's arrival in the town. और जो अनंता जैसे ही आता है वहाँ पे वो इसको और वॉयलेशन की तरफ ले जाता है, इंटेंसिव बना देता है जो मूवमेंट चल रहा है, जो आंदोलन चल रहा है। The cause behind of this that two Chaudhary, जो दो चौधरी हैं, Muralidhar and Gokul Chand, set up a factory which has rendered the local coppersmith jobless and hopeless. यहाँ पे क्या है कि जो दो चौधरी है उन्होंने, मुरलीधर और गोकुल चंद, इन्होंने एक फैक्ट्री बना दी है। जैसे ही उसने एक फैक्ट्री बनाई तो यहाँ पर क्या हो गया है कि जो लोकल कॉपर इसमें जो हाथ से काम करने वाले लोग थे वो क्या हो गए हैं, जॉबलेस हो गए हैं। Though Ananta supports the cause of the coppersmith, he has faith in the power of modernity and efficiency of machines. वो दोनों चीज़ों में बिलीव करता है। वो कॉपर स्मिथ्स जो हैं उनको, उन पर भी बिलीव करता है कि उनको भी काम मिलना चाहिए, लेकिन वो मशीन्स को भी रिस्पेक्ट करता है। Ananta while coming from Bombay accompanies a woman Janaki. वो अपने साथ एक लड़की जो है, वुमेन को जो है, जानकी को लेता है। And keeps her as his mistress and enjoys romance. और अनंता जो है वो अपने साथ में जानकी को रखता है, वो उसको अपनी तरफ अपने साथ एक मिस्ट्रेस की तरह रखता है और रोमांस करता है। But she is slowly dying of tuberculosis, लेकिन वो बाद में ट्यूबरक्लोसिस से मर जाती है। सत्यपाल जो है next, Puran Bhagat Singh, Ralia all play their role in struggle against the capitalist in their own way. ये सभी जो हैं ये कैपिटलिस्ट के अगेंस्ट लड़ते हैं। आनंदा इस गांधीयन अप्रोच आर अनवेलकम्ड, लेकिन जो गांधीयन अप्रोच हैं उनको अनवेलकम किया जाता है, माना नहीं जाता। Ralia in his utter madness kills Ananta, और जो रालिया है वो आ, मार देता है किसको, अनंता को, hitting his head against a machine repeatedly. वो मशीन पर ही उसे बहुत ज़्यादा पीटता है और जो अनंता है वो मर जाता है। The story ends with the machine emerging the winner over human. और जो स्टोरी है वो इसके साथ ख़त्म होती है कि आ, जो मशीन है उसने इंसानों को जीत लिया है। वीडियो के लास्ट में हम थोड़ा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट पॉइंट्स हैं उनको देख लेते हैं। Let me set it.
Okay, these are here. तो बोगस प्रोफेसर कौन है? वो आनंद खुद को कॉल करता था bogus officer professor. And Zola and Balzac of India is called Anand. तो आपको ध्यान रखना है इन चीज़ों का। ऑलराइट, जो आनंद हैं वो खुद को बोगस प्रोफेसर या जोला और बाल्सिक ऑफ इंडिया भी कहते थे। He is also known as founding father of Indian English novel. Untouchable publish हुई थी। फर्स्ट नॉवल है आपका आनंद का, 1935 में पब्लिश हुई थी। Novels format is very simple और ये day in the life of an untouchable, ये इसका हमने देखा था, इसके बारे में पूरी स्टोरी देख चुके हैं। प्रोटैगनिस्ट जो है वो बका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वर्क। ऑलराइट, सो इसको आपको याद रखना है। Despite its simplicity Untouchable is powerful work. Dehumanizing contradictions and systematic oppression inherent Indian India's stratified society. Untouchable stands out because of its inclusion of Punjabi and Hindu idioms in English. इसमें पंजाबी और हिंदू इडियम्स भी किए गए हैं यूज़। अगला जो है वो है आपका कुली वर्क जो है वो आपका 1936 में पब्लिश हुआ था। आनंद का ये सेकंड नॉवल है। One of the foremost Anglophone Indian writers of the day. Protagonist of the novel is Munro, sorry Munnu जो है वो आपका कौन है? मुन्नू इसका प्रोटैगनिस्ट है। The two leaves and bud की बात करें तो पब्लिश हुई थी 1937 में। आनंद की थर्ड नॉवल है और जो प्रोटैगनिस्ट है वो है आपका Gangu. So hopefully you like the video. If you like the video, please do share it with others, leave a comment and keep on doing your hard work. Thank you. See you in next video.